दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में जल्द खुलेंगे दो साल से बंद प्राइमरी स्कूल। झारखंड के स्कूलों में एक बार फिर से रेगुलर पढ़ाई शुरू होगी। प्राइमरी स्कूलों में लगभग दो साल बाद एक बार फिर से घंटियां गूंजेंगी। शिक्षा विभाग ने विद्यालय को खोलने का प्रस्ताव आपदा प्रबंधन प्राधिकार को भेजा है। शनिवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास पर मंत्री, शिक्षा सचिव व आपदा प्रबंधन विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक के बाद ये फैसला लिया गया। बता दें कि इस पर आखिरी फैसला मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में 31 जनवरी को होने वाले आपदा प्रबंधन प्राधिकार समिति की बैठक में लिए जाएंगे। शिक्षा विभाग की ओर से भेजे गए प्रस्ताव में विद्यालय को कोरोना के पहले की स्थिति में संचालित करने की मांग की गई है। बताया जा रहा है कि गाइडलाइन के अलावा किसी तरह की कोई बंदिश लागू नहीं करने की मांग की गई है। दोस्तों, बड़ी खबर है, सभी राशन कार्डधारी किसानों को मिलेगा किसान क्रेडिट कार्ड। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि झारखंड के सभी बिरसा किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा। सभी बिरसा कृषक, चाहे वे पीएच कार्डधारी हों या हरा राशन कार्डधारी या व्हाइट राशन कार्डधारी, उन्हें किसान क्रेडिट कार्ड से जोड़कर लाभान्वित करना हमारा लक्ष्य है। उन्होंने कहा कि बैंक से सामंजस्य स्थापित कर अधिक से अधिक जरूरतमंद किस, किसानों को इसका फायदा दिलवाएं। बेवजह किसी का आवेदन बैंक द्वारा रिजेक्ट न किए जाएं। वे शनिवार को नेपाल हाउस में आयोजित परमंडलीय जी हां परमंडल स्तरीय समीक्षा बैठक में दक्षिणी छोटानागपुर परमंडल के विभिन्न जिलों के उपायुक्तों के साथ कृषि विभाग द्वारा किए जा रहे कार्यों की समीक्षा कर रहे थे। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड के जज उत्तम आनंद हत्याकांड के मामले में जांच करेगी नई टीम। सीबीआई ने झारखंड के न्यायाधीश उत्तम आनंद की हत्या के मामले के लिए जांच अधिकारियों की एक नई टीम नियुक्त की है। मीडिया की खबरों को माने तो जांच अधिकारियों में यह बदलाव झारखंड हाईकोर्ट द्वारा सुनवाई के दौरान जांच पर बार-बार नाराजगी व्यक्त करने के बाद आया है। अपनी पिछली सुनवाई में हाईकोर्ट ने सीबीआई अधिकारियों से यह साफ करने को कहा कि चार महीने के अंतराल में संदिग्धों के दो ब्रेन मैपिंग परीक्षण क्यों किए गए। खबरों को माने तो सीबीआई की नई जांच टीम का नेतृत्व पुलिस अधीक्षक रैंक के अधिकारी विकास कुमार करेंगे, जिन्हें वर्तमान में राष्ट्रीय राजधानी में सीबीआई की विशेष अपराध इकाई टू को सौंपा गया है। वह पूर्व के जांच अधिकारी एएसपी अजय शुक्ला की जगह लेंगे। दोस्तों, बड़ी खबर है, पंद्रह फरवरी को आएगा चारा घोटाले के मामले का फैसला, बढ़ सकती हैं लालू प्रसाद की मुश्किलें। आरजेडी सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की मुसीबतें बढ़ सकती हैं। चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले में 15 फरवरी को निर्णय आएगा। 15 फरवरी को लालू प्रसाद समेत 102 आरोपियों को व्यक्तिगत रूप से अदालत में उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद समेत 102 लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं। हालांकि आरोपियों की ओर से बहस पूरी होने के बाद भी दो तीन आरोपियों की मौत हो चुकी है, लेकिन आरोपियों की ओर से मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने के कारण इसका नाम नहीं काटा गया है। बताया जा रहा है कि सीबीआई ने 170 आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट फाइल की थी, लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा सहित 70 के मुकदमे की सुनवाई के दौरान मौत हो गई। वर्तमान में केवल 110 आरोप ट्रायल का सामना कर रहे हैं। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र जल्द बुलाने का होगा ऐलान। झारखंड सरकार ने झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुरू करने का फैसला लिया है। फैसले के अनुसार यह सत्र अगले महीने 25 फरवरी से 25 मार्च तक चलेगा। झारखंड के मुख्यमंत्री के सहमति के बाद बजट सत्र बुलाए जाने के प्रस्ताव को अंतिम स्वीकृति के लिए झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस के पास भेजा गया है। राज्यपाल की स्वीकृति मिलने के बाद ही बजट सत्र बुलाने की अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। राज्यपाल को भेजे गए प्रस्ताव में पूर्ण औपबंधिक कार्यक्रम की सूची नहीं भेजी गई है। पूर्ण औपबंधिक कार्यक्रम की घोषणा बाद में की जाएगी। खबरों को माने तो राज्यपाल को भेजे गए प्रस्ताव में 25 फरवरी से 25 मार्च तक बजट सत्र आहूत करने की सिफारिश और 25 फरवरी को उनसे अभिभाषण के लिए आग्रह किया गया है। दोस्तों, खबर मौसम की। झारखंड में 4-5 फरवरी को हो सकती है बारिश। झारखंड में 4-5 फरवरी को फिर पश्चिमी विक्षोभ बनने के कारण झारखंड में कहीं-कहीं हल्की बारिश की संभावना है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रहेंगे। इसका असर 1-2 फरवरी से दिखाई देना शुरू हो जाएगा। इस दौरान न्यूनतम तापमान चढ़ेगा। 5-6 फरवरी से मौसम साफ होने की संभावना है। इससे एक बार फिर न्यूनतम तापमान गिरेगा। मौसम केंद्र के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ खत्म होने के समय जम्मू कश्मीर और हिमाचल में बर्फ गिरा है। वहां से बर्फीली हवाएं चल रही हैं। हवा सूखी है, जिसके कारण ठंड का अनुभव ज़्यादा हो रहा है। यह हवा उत्तर पश्चिमी दिशा से आ रही है। इसका असर झारखंड में दिखाई दे रहा है। 31 जनवरी तक इसके जी हाँ इसके इसी तरह रहने की संभावना है।
झारखंड में 24 घंटे में सामने आए कोरोना के 912 संक्रमित मामले। झारखंड में कोरोना संक्रमण, जी हाँ, कोरोना संक्रमण की रफ्तार धीरे धीरे कम हो रही है। पिछले 24 घंटे में झारखंड में 912 नए कोरोना मरीज मिलने से यहां पॉजिटिव मरीजों की कुल संख्या बढ़कर चार लाख छब्बीस हजार एक सौ इकतालीस हो गई। वहीं इस दौरान छह लोगों की इस बीमारी से मौत हो गई है, जिससे मरने वालों की कुल संख्या बढ़कर पाँच हजार दो सौ संतानवे हो गई है। झारखंड में राहत की बात यह है कि संक्रमित लोगों से अधिक रिकवर होने वाले मरीजों की संख्या है। झारखंड स्वास्थ्य विभाग द्वारा शुक्रवार की रात को जारी आंकड़ों के अनुसार रांची से 170, बोकारो से 20, चतरा से 40, देवघर से 18, धनबाद से 21, दुमका से उनसठ, पूर्वी सिंहभूम से 219, गढ़वा से 27, गोड्डा से 11, गुमला से 11, हजारीबाग से 4, जामताड़ा से 4, खूंटी से 1, कोडरमा से 2, लातेहार से 3, लोहरदगा से 13, पलामू से 22, रामगढ़ से 7, साहेबगंज से 33, सरायकेला से 3, सिमडेगा से 200 और पश्चिमी सिंहभूम से 25 कोरोना के नए मरीज मिले हैं। दोस्तों, बड़ी खबर है, इस बार सीटेट एग्जाम में हुआ बड़ा बदलाव। परीक्षा का आयोजन 16 दिसंबर 2021 से 13 जनवरी 2022 तक किया गया था। यह एग्जाम 17 जनवरी और 21 जनवरी को दोबारा आयोजित की गई थी। इसमें वे उम्मीदवार शामिल हुए थे जो तकनीकी के चलते परीक्षा में शामिल नहीं हो सके थे। सीबीएसई की ओर से क्वेश्चन पेपर और रिस्पांस शीट पहले ही जारी की जा चुकी है। अब महज नतीजे का इंतजार है जो जल्द ही जारी हो सकते हैं। इस बार सीटेट एग्जाम कई मायनों में बेहद खास है, क्योंकि इसमें कई बड़े बदलाव किए गए हैं। केंद्र सरकार सीटेट की डिग्री को अब आजीवन समय के लिए मान्य कर दिया है। इसके तहत शिक्षक भर्ती में शामिल होने वाले आवेदक अब कभी भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहले यह डिग्री केवल सात साल के लिए मान्य थी। ऐसे में इस बार के एग्जाम रिजल्ट का आवेदकों को बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि इसमें सफल होने वाले आवेदकों को मिलने वाली यह डिग्री हमेशा के लिए वैध मानी जाएगी। दोस्तों, बड़ी खबर है, बारहवीं पास वालों को नए साल पर निकली, जी हां, बम्पर वैकेंसी। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ ने कांस्टेबल और फायरमैन के भर्ती के लिए विज्ञापन निकाली है। इसके लिए ऑनलाइन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जो उम्मीदवार इस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वे सीआईएसएफ की आधिकारिक website C I S F R E C T, जी हाँ, C T T dot I N पर जाकर तमाम जानकारी ले सकते हैं। इस भर्ती प्रक्रिया के तहत सीआईएसएफ देश भर में कुल ग्यारह सौ उनचास पदों को भरेगा। सीआईएसएफ की आधिकारिक website C I S F R E C T T dot I N पर जारी नोटिफिकेशन के अनुसार इसमें अप्लाई करने के लिए 29 जनवरी 2022 से प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं सी I S F ने इसके आवेदन के लिए आखिरी तिथि 4 मार्च 2022 निर्धारित की है। दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राज्यसभा सदस्यों के लिए आचार संहिता जारी। संसद का बजट सत्र शुरू होने से चंद दिन पहले राज्यसभा सचिवालय ने उच्च सदन के सदस्यों के लिए आचार संहिता जारी कर दी है। संसद के पिछले सत्र में विपक्षी सदस्यों के पूरे सत्र के लिए निलंबन को लेकर काफी बवाल मचा था। आचार संहिता जारी करने का निर्देश उच्च सदन के अध्यक्ष एम वेंकैया नायडू ने दिया। इसमें कहा गया है कि आचार संहिता को लेकर सदन की आचरण समिति ने अपनी चौथी रिपोर्ट 14 मार्च 2005 को पेश की थी। इसे 20 अप्रैल 2005 को मंजूरी दी गई। समिति ने अपनी पहली रिपोर्ट में सदस्यों के लिए आचार संहिता पर विचार किया, जिसे परिषद ने भी मंजूरी दे दी। सदन की प्रक्रिया व कामकाज के संचालन को लेकर कहा गया है कि सदस्यों को जनता के विश्वास को बनाए रखने की जिम्मेदारी स्वीकार करना चाहिए। उन्हें जनता की भलाई के लिए काम करने के जनादेश का निर्वाह करने के लिए लगन से काम करना चाहिए। देश में 24 घंटे में कोरोना के दो लाख पैंतीस हजार नए मामले। देश में शुक्रवार को दो लाख पैंतीस हजार पाँच सौ बत्तीस नए कोरोना संक्रमित मिले। इस दौरान तीन दशमलव तीन पाँच लाख लोग रिकवर हुए हैं, जबकि आठ सौ इकहत्तर लोगों की कोरोना से मौत हुई है। गुरुवार को दो लाख इक्यावन हजार दो सौ नौ लोग संक्रमित मिले थे और छह सौ सत्ताईस लोगों की मौत हुई थी। पिछले दिन के मुकाबले पंद्रह हजार छह सौ सतहत्तर कम संक्रमित मिले हैं। फिलहाल देश में सक्रिय मामले यानी इलाज करा रहे मरीजों की संख्या 20 लाख है। महामारी की शुरुआत से अब तक देश में लगभग चार दशमलव शून्य आठ करोड़ लोग संक्रमण की चपेट में आ चुके हैं।